Hello to all my viewers, मैं हर्ष आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो आज हम बात करेंगे एक ख़ास क्वेश्चन के बारे में जो कि कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बहुत बार पूछा जाता है। तो आइए शुरू करते हैं। इस वीडियो में आ, मैंने ये जो क्वेश्चन है उसके चार ऑप्शन भी दिए हैं, तो इसको किस प्रकार से सॉल्व करते हैं तो आइए इस पर बात करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्वेश्चन को शुरू करने के लिए हमें यहाँ दे रखा है उनचास, यहाँ दे रखा है पचास, ये इसकी घात के रूप में दे रखा है। तो जो ये पचास है इसको भी हम उनचास के रूप में लिखने का प्रयास करेंगे। किस तरह से लिख सकते हैं, दो, दो की घात पचास को क्या लिख सकते हैं, उनचास प्लस एक माइनस दो की घात उनचास लिख दिए। अब इसके लिए क्या है, एक रूल होता है कि यदि x है, x की पावर यदि हमें दे रखा है a प्लस बी दे रखा होता है, तो ये क्या रूल होता है कि x की घात को हम a लिख सकते हैं और अलग से x की घात को हम b लिख सकते हैं। इसी तरह से यहाँ हमें दे रखा है दो की घात उनचास प्लस एक, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, दो की घात उनचास और दो की घात एक माइनस दो की घात क्या लिख देंगे, उनचास। सबसे पहले हमने क्या किया, क्या किया इस क्वेश्चन में कि जो हमें पचास दे रखा था उसको उनचास प्लस एक, क्योंकि दोनों में उनचास, दोनों में उनचास बनाना चाहते हैं हम इस क्वेश्चन में, तो क्या किया, फिर इनको अलग अलग कर लिया कि x की घात a प्लस बी क्या होता है, x की घात a गुना में x की घात b, इस तरह से लिख लिया। अब हम क्या करेंगे, दो की घात उनचास और दो की घात एक माइनस में दो की घात क्या है हमारे पास, उनचास। अब हम देख पा रहे हैं कि इधर बाईं तरफ भी दो की घात उनचास है, दाईं तरफ भी दो की घात उनचास है, तो इन दोनों में कॉमन आ सकता है, ये दोनों में कॉमन आ सकता है। किस तरह से, दो की घात उनचास को लिख लिया हमने बाहर, ठीक है। ये जो दो की घात है उनचास वो कॉमन आ गया, अंदर क्या बचा, दो की घात एक माइनस, यहाँ से दो की घात उनचास बाहर ले लिया तो इधर क्या बच गया हमारे पास, एक। अब क्या करेंगे, दो की घात उनचास लिख दिया, यहाँ दो की घात एक का मतलब क्या होता है, दो माइनस में एक, तो यहाँ हमारे पास क्या आ गया, दो की घात उनचास और यहाँ दो में से एक गया, कितना आ गया हमारे पास, एक। तो ये हमारे पास बचेगा दो की घात उनचास। तो हमारे सवाल का उत्तर क्या हुआ, दो सी दो की घात उनचास। इस तरह से इसको, इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।